नमस्ते दोस्तों, शरद नवरात्रा आप ही का एक सवाल है, उसी का जवाब देने आज आई हूँ।
अच्छा मैम, धार्मिक ग्रंथ में ऐसा कुछ लिखा हुआ है कि navratri में lauki नहीं खाना चाहिए?
जी, अगर लौकी की बात करें तो हमारे किसी धर्म ग्रंथ में नहीं लिखा हुआ है, लेकिन ये लोक कथाओं से प्रचलित है और परंपरागत चली आ रही ये बात कि हमें लौकी को श्राद्ध में भी नहीं खाते हम लोग और नवरात्रि में नहीं खाते, खास तौर से नवमी में नहीं खाते। इससे जुड़ी एक छोटी पुरानी लोक कथा ये है कि एक ऋषि ने नवमी के दिन लौकी खाया और कुछ समय बाद उनकी मृत्यु हो गई। तो लोगों ने इसे अशुभता के साथ जोड़ दिया, एक खराब न्यूज़ के साथ जोड़ दिया और इसको खाने के लिए मना कर दिया। इसके अलावा खास कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए नवरात्रि में, क्योंकि आपने पूछा तो मैं बताना चाहूँगी। सबसे पहले जैसे खाने की बात हो रही तो मांस मदिरा इस प्रकार की चीज़ों का सेवन बिल्कुल ना करें। क्रोध पे काबू रखने की कोशिश करें और किसी के साथ अनायासा लड़ाई ना करें। मानसिक संतुलन हमेशा बनाए रखें। विशेष बात का ये ध्यान रखना है कि हम अपने विचारों को सकारात्मक दिशा की तरफ लेकर चलें और हम भगवान की आराधना जब भी कर रहे हैं वो हम दिन में करें। अगर रात हो जाती है उसके बाद ना तो दीप प्रज्वलित करके पूजा ना करें। शाम होने से पहले आपको शाम का पूजा भी कर लेना है, तो दो बार दीप प्रज्वलन जरूर करें और दूसरे बार ध्यान रखें कि वो रात में ना करें, शाम में करें।
Thank you.